नमस्कार, BCN NEWS के हिंदी बुलेटिन के साथ मैं हूं आपके साथ अंकित और आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से। गढ़चिरौली महाराष्ट्र राज्य के उन जिलों में से एक है जो प्राकृतिक संसाधनों, जंगलों, आदिवासी संस्कृति और विविधता में समृद्ध है। गढ़चिरौली का पूरा जिला उद्योग से विरहित है, इसलिए अधिकांश लोगों को अपनी आजीविका के लिए कृषि, व्यापार और श्रम पर निर्भर रहना पड़ता है। लेकिन जिले में अवैध कारोबार के प्रसार के कारण जिले के नागरिकों को गरीबी की ओर धकेला जा रहा है। परंपरा के नाम पर आदिवासी लोगों की खुलेआम लूट की जा रही है।
इन प्रमुख गैरकानूनी व्यवसायों में से एक पोतेपल्ली और गुंजनवाही में शुरू मुर्गा बाजार सप्ताह के बुधवार और इतवार को न केवल गढ़चिरौली जिले के बल्कि तेलंगाना, छत्तीसगढ़ से चंद्रपुर, राजोरा, चीमूर, बल्लारशाह के लखपति मुर्गों की ऊपर जुआ खेलने हेतु इस मुर्गा बाजार में आते हैं। इस बाजार की खासियत यह है कि एक मुर्गी की जंग पर लाखों रुपए का जुआ खेला जाता है। इस बाजार को एक व्यक्ति चला रहा है और कहा जा रहा है कि मुर्गों की हर जंग पर सौ रुपए पर दस टक्का रकम जमा की जाती है। यह धंधा कई सालों से चल रहा है और इसका प्रचार जगह जगह हो चुका है। गौरतलब है कि इस मुर्गा बाजार में स्कूल बच्चे भी जा रहे हैं, इसलिए इन बच्चों को कम उम्र में जुए के आदी होने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। कहा जाता है कि इस बाजार में न सिर्फ मुर्गों की जंग लड़ाई जाती है, बल्कि जुआ और अन्य धंधे जैसे झंडी मुंडी, चक्री, मोहफुल की शराब का भी धंधा बड़े पैमाने पे किया जाता है और लोगों में खेलने की चाह निर्माण करने हेतु एक रुपए पर आठ रुपए देने तक का लालच दिया जा रहा है। यह मुर्गा बाजार खुलेआम चलाया जा रहा है और इस मुर्गा बाजार के खिलाफ क्या कार्रवाई की गई है? मुर्गा बाजार का ठेकेदार निडर होकर धंधा कैसे चला रहा है? इसमें किसका समर्थन है? ऐसे कई सवाल लोगों के मन में उठ रहे हैं। जुगार के इस लूटमार धंधे को तुरंत बंद करने की मांग जोर पकड़ रही है। आरमोरी से BCN NEWS के लिए हरेंद्र मडावी की रिपोर्ट।